Good morning class 5th. तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका English 1। आप भी अपनी English 1 की बुक निकालिए और इसमें देख लीजिए आज आप क्या कर रहे हैं रिवीजन में। तो देखिए सबसे पहले आप डाल दीजिए डेट ट्वेंटियथ अक्टूबर 2020, टेस्ट डाल दीजिए ऊपर से। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, write down the opposites of the following words. आपको कुछ वर्ड्स दिए हैं, उसमें आपने उन वर्ड्स के अपोजिट लिखने हैं। जैसे कि देखिए ए है आपके पास फुलिश, फुलिश का अपोजिट आपने यहाँ लिखना है। फुलिश मतलब होता है बेवकूफ़, तो बेवकूफ़ को English में, अ, अपोजिट क्या होता है वो आप लिखेंगे। बी है थिन, थिन का अपोजिट आप लिखेंगे यहाँ पे। अपोजिट मतलब आप जानते हैं, अपोजिट मतलब होता है उल्टा। सी स्लोली, स्लोली का अपोजिट आप लिख देंगे यहाँ पे, स्लोली मतलब धीरे। डी वॉक, वॉक मतलब चलना। ई वीक, वीक मतलब कमजोर, ठीक है। तो अब देखिए सेकंड है circle the sound made by the following birds और एनिमल्स। आपको मैंने कुछ बर्ड्स एनिमल्स के नाम दिए हैं, उसके आगे आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं, तो जो सही ऑप्शन है आपने उसको क्या करना है, सर्कल करना है। तो देखिए पैरट दिया है आपको पहला बर्ड का नेम, उसमें आपको तीन ऑप्शन दिए हैं उसकी साउंड, ट्विटर, टूट, टॉक। तो पैरट क्या करता है, ट्विटर करता है, टूट करता है या फिर टॉक करता है। तो सही आंसर को आप कर देंगे सर्कल। बी है स्नेक, स्नेक की साउंड क्या है, थंडर, स्क्वील्स और हिसेस। जो भी सही है आप उसको सर्कल करेंगे। सी काउ, काउ की साउंड दी है आपको ने, मूस, ब्लीट। जो सही है आप उसको सर्कल करेंगे। डी है माइस, माइस की साउंड दे रखी है आपको, तीन चॉइस दी है, सही आंसर को सर्कल करिएगा। हिसेस, चिप्स, स्क्वीक्स, ठीक है। तो जो सही है आप उसको क्या कर देंगे, सर्कल कर देंगे। ओके, तो ये आपका काम है आज कॉपी में करने के लिए, और इसको आप समझ के करिए क्योंकि जितना भी आपका रिवीजन अभी तक चल रहा है उसमें से ही आपका एग्जाम में भी आना है। तो आप उसको जो कर रहे हैं उसको लर्न करते हुए ही आप कॉपी में लिखें, ठीक है। तो आप करिए इसे कॉपी में और ध्यान से।